गेहूं और आटा की महंगाई को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। इस फैसले के चलते अब 1 अप्रैल 2024 से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में व्यापारियों, थोक विक्रेताओं, खुदरा विक्रेताओं, बड़ी कंपनियों की चेन के खुदरा विक्रेताओं व प्रोसेसिंग करने वालों को अपने स्टॉक की स्थिति घोषित करने को कहा गया है और यह काम सबके लिए अनिवार्य किया गया है। सरकार का मानना है कि इससे गेहूं की जमाखोरी और सट्टेबाजी रोकने में मदद मिलेगी। इन सभी को पोर्टल पर अगले आदेश तक हर शुक्रवार को गेहूं की अपनी स्टॉक की स्थिति घोषित करनी होगी। साथ ही इससे जुड़ी सभी संस्थाएं यह सुनिश्चित करेंगी कि पोर्टल पर स्टॉक की नियमित और उचित रूप से जानकारी प्रदान की जाए। देश में MSP पर किसानों से गेहूं खरीद शुरू होने के साथ ही व्यापारियों और प्रोसेसर्स पर इस तरह की नकेल से महंगाई कम करने में मदद मिलेगी। इस वक्त भी देश के कई शहरों और मंडियों में गेहूं का दाम MSP से ज्यादा है। ऐसे में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि कहीं न कहीं कुछ लोग जमाखोरी कर रहे हैं। ऐसा माना जा रहा है कि सरकार के इस फैसले से ओपन मार्केट में गेहूं का दाम MSP के बराबर आएगा या कम होगा। ऐसा हुआ तो सरकार बफर स्टॉक के लिए पर्याप्त गेहूं खरीद पाएगी। दरअसल पिछले दो साल से सरकार खरीद का जो लक्ष्य रख रही है उतना गेहूं नहीं खरीद पा रही है, क्योंकि ओपन मार्केट में गेहूं का दाम MSP से ज्यादा रह रहा है। सरकार ने 80 करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज दे रही है, ऐसे में गेहूं की पर्याप्त खरीद जरूरी है। लेकिन जिस तरह का रेट चल रहा है, ऐसे में नहीं लग रहा है कि सरकार इस साल भी बफर स्टॉक के लिए खरीद का लक्ष्य पूरा कर पाएगी। गेहूं का दाम ज्यादा रहने के पीछे कहीं न कहीं जमाखोर जिम्मेदार हैं। इसलिए अब सरकार 1 अप्रैल से इसके कारोबार से जुड़े सभी पक्षों से हर हफ्ते स्टॉक की जानकारी मांग रही है। आपको बता दें कि कोई भी संस्था जो पोर्टल पर रजिस्टर्ड नहीं है, वह खुद को रजिस्टर्ड कर सकती है और प्रत्येक शुक्रवार को गेहूं के स्टॉक की जानकारी प्रदान करना शुरू कर सकती है। अब सभी वैधानिक संस्थाओं को नियमित रूप से पोर्टल पर अपने गेहूं के स्टॉक की घोषणा करनी होगी। खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग देश में कीमतों को नियंत्रित करने और सहज उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए गेहूं की स्टॉक स्थिति पर कड़ी निगरानी रख रहा है। Bureau report, Market Times TV.